हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शाश्वत और आप देख रहे हैं ओम ट्रिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों लेकर के आ चुका हूं आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्थ के हिंदी के कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न। बहुत सारे मेरे पास कमेंट आ रहे थे, बहुविकल्पी प्रश्न बता दीजिए थोड़े बहुत एक साथ में। तो चलिए मैं आपको बताता हूं बहुविकल्पी प्रश्न। इससे पहले अगर आप नए आए हो चैनल पर तो आप नीचे दिए गए लाल वाला बटन आपको दिख रहा होगा नीचे Subscribe का, उसको दबा लीजिएगा और एक घंटी बन करके आएगी जिसको बेल आइकन बोलते हैं, आप उसको ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि हमारे आने वाले अपडेट आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन में आ सके। दोस्तों तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरीश चंद्र को भारतेंदु की पदवी से सुशोभित किया गया। पदवी मतलब पद से सुशोभित किया गया। 2012 में प्रश्न पूछा गया था। तो वो कौन सा सन था, उस सन को आपको लिखना है क्वेश्चन में। तो कौन सा सन था? 1880, 1880। ठीक है, चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बाला बोधिनी पत्रिका के संपादक थे। बाला बोधिनी पत्रिका के संपादक का नाम भारतेंदु हरीशचंद्र था। क्या नाम था? भारतेंदु हरीशचंद्र। 2013 और 14 में पूछा गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतेंदु युग के लेखक हैं। भारतेंदु युग के लेखक हैं, इनका नाम है प्रताप नारायण मिश्र। प्रताप नारायण मिश्र भारतेंदु युग के लेखक हैं। प्रश्न 2011 में पूछा गया था। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदी प्रदीप के संपादक हैं। अब आप इस क्वेश्चन पर जरा गौर कीजिए कि ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है। देखिएगा 2008, 11, 12, 13, 16 और 18 ये लगातार क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसके जो करेक्ट आंसर है, हिंदी प्रदीप के संपादक का नाम बालकृष्ण भट्ट है। तो हम किस ऑप्शन पे टिक लगाएंगे? हम खा वाले ऑप्शन पे टिक लगा देंगे। बालकृष्ण भट्ट इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चंद्रकांता संतति रचना है। दोस्तों किस युग की रचना है, वो युग का नाम आपको यहाँ पे लिखना है। तो वो द्विवेदी युग की रचना है। किस युग की रचना है? द्विवेदी युग की। 2016 में पूछा गया था दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अमीर हठ किस प्रकार की रचयिता हैं? अमीर हठ किस प्रकार की रचयिता है, मतलब वो इतिहास की हैं या फिर कथा साहित्य की या फिर निबंध की हैं या फिर आलोचना की हैं। तो वो हैं दोस्तों इतिहास की। घा वाले ऑप्शन पे टिक लगा देंगे। हमीर हठ इतिहास प्रकार की रचना है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ब्राह्मण पत्रिका के संपादक, ये क्वेश्चन जब देखो बार बार रिपीट हुआ करता है। तो ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होने का कारण क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अब इधर देख लो 12, 13, 14 और 17 लगातार पूछा गया। तो ये क्वेश्चन जो था हमारा प्रताप नारायण मिश्र जी का था। ब्राह्मण पत्रिका के संपादक थे। ऑप्शन नंबर ख प्रताप नारायण मिश्र। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सरस्वती पत्रिका है, सरस्वती पत्रिका है, इसका ऑप्शन है खा वाला। सरस्वती पत्रिका द्विवेदी युग की रचना है, सरस्वती पत्रिका द्विवेदी युग की रचना है। प्रश्न 2016 में पूछा गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतेंदु युग के लेखक व पत्रकार हैं, भारतेंदु युग के लेखक व पत्रकार हैं, इनका नाम है बालकृष्ण भट्ट। क्या नाम है इनका? भारतेंदु युग के लेखक व पत्रकार बालकृष्ण भट्ट हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा हरखू पात्र किस कहानी से संबंधित है? हरखू पात्र किस कहानी से संबंधित है, उस कहानी का नाम आपको लिखना है। तो वो है का वाला ऑप्शन बलिदान, इसका सही आंसर रहेगा। दोस्तों हरखू पात्र किस कहानी से संबंधित है, वो है बलिदान से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एकांकी शिल्प के समुचित विकास की दृष्टि से एकांकी के जनक माने जाते हैं। दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्ष 2011-2017 में पूछा गया है। एकांकी शिल्प के समुचित विकास की दृष्टि से एकांकी के जनक माने जाते हैं या हिंदी एकांकी का जनक माना जाता है। दोस्तों हिंदी एकांकी का जनक डॉक्टर रामकुमार वर्मा को माना जाता है। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा गा वाला ऑप्शन पे टिक लगा देंगे, doctor Ramkumar Verma correct answer रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्तांत सरयू पार की यात्रा किसने लिखा था, उस लेखक का नाम लिख दीजिए। यहाँ पे 2014 में पूछा गया था, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो उनका नाम था भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा। क्या नाम था दोस्तों? भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्तांत सरयू पार की यात्रा लिखा गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदी के प्रथम डायरी लेखक कौन थे या फिर कौन है? हिंदी के प्रथम डायरी लेखक का नाम लिखिए। तो वो है दोस्तों नरदेव शास्त्री वेद तीर्थ। क्या नाम है इनका दोस्तों? नरदेव शास्त्री वेद तीर्थ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बड़ों से प्रेरणादायक कुछ पत्र के संकलन करता है, बड़ों से के प्रेरणादायक कुछ पत्र के संकलन करता है। यह 2010 का क्वेश्चन और इसका आंसर है वियोगी हरि। बड़ों से प्रेरणादायक कुछ पत्र के संकलन करता है वियोगी हरि। यहाँ तक कि आपको जो मैंने प्रश्न बताए हैं इनका पीडीएफ आप ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ इनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप सभी लोग डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को जल्दी जल्दी अपने शेयर कर दो अपने सभी दोस्तों को व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के जरिए, ताकि आपके सभी दोस्तों की हेल्प हो जाए इस वीडियो को देखकर। तो तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद, वंदे मातरम।